राज्य में जब से सदन नहीं चल रहा था उससे पहले मुद्दा था सबसे बड़ा बेरोजगारी। जेएमएम ने कहा, खुद मुख्यमंत्री ने कहा कि 2021 नियुक्ति वर्ष है। कांग्रेस डिफेंड करते हुए कर दिया, रुकिए तो नहीं नहीं, कांग्रेस ने डिफेंड करते हुए मुख्यमंत्री को कहा फाइनेंशियल ईयर जोड़िए मार्च, अब मार्च भी लगभग खत्म है।
आप आप भी ऐसा उल्टा पुल्टा क्वेश्चन कर रहे हैं।
अब इरफान जी से पूछते हैं, कभी सरकार से या मुख्यमंत्री से या अपने विधायक दल के नेता से पूछा कि भैया क्या हुआ नियुक्ति वर्ष का, कब दीजिएगा नौकरी? सारा सवाल तो आप किए, ये सवाल किए किसी से?
सरकार गंभीर है हमारी, और आपने देखा होगा बाबा, दो वर्ष कोरोना में चला गया और उसके बाद जब हम लोग खड़े हुए तो एक और कोरोना आ गया, ओमिक्रॉन आ गया।
कैसे गंभीर है? हम्म, हम्म।
तो ऐसे में आप कैसे आप कह सकते हैं कि हम लोग पहले लोगों की पहले पहले मेरी बात तो सुनिए, पहले लोगों की प्राथमिकता क्या है, जान बचाना है या नौकरी प्राथमिकता है?
तो नियुक्ति वर्ष बाबूलाल घोषणा किए थे। लोग कह रहे भूखे मर रहे हैं, उससे बढ़िया है कि एक ही दिन जिए खा के जिए।
मैं जो पूछ रहा हूँ, मैं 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 आपसे जो पूछा उसका जवाब दीजिए।
हाँ।
सरकार की प्राथमिकता क्या होगी, लोगों की जान बचाना या नियुक्ति देना ऐसे समय में बताइए।
थर्ड फेज में किसी की मृत्यु नहीं हुई, सरकारी आंकड़ा कह रहा है। कोई आपाधापी नहीं थी, सीट सारे कोरोना के खाली थे, हॉस्पिटल के खाली थे, तो सरकार ये बहाना कर रही है कि ओमिक्रॉन के चलते हम नहीं किए। सेकेंड फेज तक आपका मान सकता है, थर्ड फेज में कोई नहीं मानेगा इस बात को।
देखिए बाबा, इसमें क्या था कि जब हम लोग फर्स्ट फेज में इतना भयभीत हो चुके थे,
इरफान अंसारी क्यों नहीं सदन में पूछे कि लड़कों को नौकरी चाहिए? मेरा सवाल ये है।
तो अब ये बात बोली ना, अब
हाँ,
तुमने तैयारी कहाँ से की?
एनआईबीएम से।
मैं एन को बधाई देता हूँ।
आप जो सपना देख रहे हैं उस सपने को हम दोनों मिलकर पूरा करेंगे।
NIBM.
आपको कैसे लग गया कि हम युवाओं के लिए रोजगार की बात नहीं किए?
एक बार भी आपका प्रश्न में नहीं आया दिखा, कोई हंगामा आपने उसमें नहीं किया।
आप देख लीजिए, आप मेरा पूरा प्रश्न देखिए।
हंगामा किस पे किया? बाबूलाल के मुद्दे पे किया, आ, भगवा पे किया, यूपी और साइकिल पे किया, इस तरीके के मुद्दे पे किया।
देखिए, हम लोग युवाओं के प्रति हम लोग गंभीर हैं। अभी सत्तर हज़ार युवाओं को हम लोगों ने देखा होगा, अपने पारा शिक्षक जो हमारे स्थानीय हैं, उन बच्चों को हम लोगों ने उनकी जो मांगों को हल किया। तो धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। अचानक बोलेगा, जानते हैं भाजपा के द्वारा बहुत सा लोड दे दिया है सरकार को, तो एक एक तो एक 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 बाय स्टेप बाय स्टेप हमको सॉल्व सॉल्व आउट करेंगे ना।
तो काहे लोड ले रहे हैं? एक नया लोड लीजिए। बाबूलाल मरांडी आम लोगों से, jharkhand में रह रहे लोगों से निवेदन किए हैं कि घर में ताला बंद करके बाहर मत जाइएगा, जेएमएम के गुंडे, हेमंत जी के गुंडे आ जाएंगे घर में और बत्तीस का खतियान मांगेंगे।
ये दुर्भाग्य है, मैं बाबूलाल मरांडी जी का बहुत सम्मान करता था, हूँ, रहूँगा, लेकिन इस तरह की भाषा उनको शोभा नहीं देता है। बाबूलाल जी को ये समझना चाहिए कि भाजपा आपको टिश्यू पेपर की तरह यूज कर रही है। आप आदिवासी हैं, आप ट्राइबल हैं, मैं उसका सम्मान करता हूँ। बाबूलाल जी को नहीं मालूम है शायद, हमको दया आता है कि मेरे आंखों के सामने बाबूलाल जी को एकदम बौना बना के रख दिया है इन लोगों ने।
और अनाप शनाप बुलवाया जा रहा है। अगर भाजपा इतना ही हितैषी है बाबूलाल जी का तो सेंट्रल मंत्री दे दे उनको। अब ये तो आप चुपचाप बना दें, क्या मंत्री बनने के लिए सांसद बनना ज़रूरी है क्या?
तो कहाँ से सांसद है वो? अच्छा, इरफ, इरफान जी अगर हितैषी हैं तो बोल के नेता प्रतिपक्ष क्यों नहीं दिला दे रहे?
मेरी बात सुन लीजिए। तो आप बेवजह आप बेवजह आप बेवजह भाजपा के जो स्क्रिप्ट आप पढ़ देते हैं, हेमंत सरकार जो है, मैं कहना चाहता हूँ, मुख्यमंत्री hemant soren जी पच्चीस साल राज करेंगे, बाबूलाल जी को मैं कहना चाहता हूँ। ये आप लिख लीजिए, ये राज लिए हैं सोरेन परिवार और अंसारी परिवार, और उनकी उनका हक ये बनता है, दायित्व बनता है कि jharkhand को सभी को सम्मान करें, सबको सुशासन लेकर हम लोग चलें। ये हमारे मुख्यमंत्री जी के देन है। और बाबूलाल जी को जो आप चले गए साहिबगंज, क्यों गए भैया आप? मालूम है क्यों गए? वहाँ खेल होता है, बालू का खेल होता है, वहाँ शिपिंग का खेल हो रहा है। अरे आप पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, आपको इतना लोभ क्या है इस उम्र में भाई?
वो तो आप ही मान रहे हैं कि वहां पे जहाज से बोया बालू और कोयला लोड होके बांग्लादेश जा रहा है, तभी तो माल, अगर आप कह रहे हैं कि लोभ के बस गए थे तो।
नहीं नहीं, मैं देखिए देखिए वहाँ पर वहाँ पर क्या है, जो मैं जा, मैं अभी वहाँ जानता हूँ, वहाँ शिप चलता है, पुल नहीं बना हुआ है।
हाँ,
कितना लोगों का कितना लोगों को कष्ट होता है बताइए।
तो मतलब हाँ, नहीं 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 देखिए आप कहे बाबूलाल का लोभ उनको ले गया, तो इसका मतलब इरफान अंसारी मान रहे हैं कि साहेबगंज से कोयला और बालू बांग्लादेश जा रहा है, जिसमें बाबूलाल हिस्सेदारी खोजने गए थे।
अगर अगर आपको पूर्णिया बिहार जाना है, अगर आपको बिहार जाना है तो अगर देखिए देखिए बाबूलाल जी,
वो तो कहे कि थाना में मारते मारते पुलिस एगो को मोरा दिया, गरीब को, एससी को, दलित को, इसलिए हम गए थे न्याय मांगने।
देखिए वो तो फर्स्ट पेज में गए थे, अभी दो दिन पहले गए थे, मालूम है आपको?
हाँ, उसी मुद्दे पे धंधा, क्योंकि किस, किसी पे केस नहीं हुआ।
देखिए मुद्दे का बहाना चाहिए, बयान कुछ और दिए, सदन में कुछ और बोलते हैं।
हाँ,
तो मेरा एक सलाह होगा बाबूलाल मरांडी जी को, आप अनुभवी विधायक हैं, आपसे लोगों को बहुत उम्मीदें हैं, उस पर खरा उतर के दिखाइए।
हम्म, हम्म,
आप भाजपा के बहकावे में मत आइए, ये मेरा आपसे गुजारिश होगा। और अगर आपको भाजपा सम्मान नहीं दे रही है तो मैं अपने मुख्य डायनेमिक सीएम मुख्यमंत्री आदरणीय hemant soren जी से मैं कहूँगा कि बाबूलाल जी को सम्मान दे दिए इस उम्र में।
तो नेता प्रतिपक्ष बनाएंगे आप।
सम्मान नहीं अपनी पार्टी में ले आइए और उनको कोई अच्छा पोस्ट देंगे। हम लोग एक, एक सीट वैकेंट है तो
तो आप क्या चाहते हैं, बाबूलाल जेएमएम में जाए या कांग्रेस में आए?
नहीं, हम लोग देखिए इस उम्र में बाबूलाल जी को कोई अपमानित करेगा, भाजपा अपमानित करेगा उन्हें, तो ये इरफान अंसारी बर्दाश्त नहीं करेगा, क्योंकि बाबूलाल जी का सबसे बड़ा मेरिट यही है कि वो हमारे आदिवासी हैं वो, और आदिवासी का सबसे बड़ा हितैषी इरफान अंसारी है, याद रखिएगा।
अच्छा, एक आखिरी सवाल, आपने कहा कि बाबूलाल जी भी कुछ बाहर बाहर कुछ अंदर कुछ बोलते हैं। आप लोग कहते हैं ना कि बत्तीस का खतियान ही स्थानीय का परिचय होगा, लेकिन सदन में आलमगीर साहब ने क्या कहा कि चौंसठ और चौहत्तर पे भी हम अभी विचार कर रहे हैं।
देखिए मेरी बात सुनिए, उन्नीस सौ बत्तीस किसने छेड़ा? बाबूलाल जी ने छेड़ा। आग किसने लगाया? भाजपा ने आग लगाया।
और हमारी सरकार ऐसा हम लोग निर्णय लेंगे कि सबका भला हो, सभी लोगों का भला हो, ऐसा नीति बनाएंगे, ऐसा niyojan niti हम लोग बनाएंगे जिसको सबको लाभ मिले। आपको भी लाभ।
बन्ना जी कह रहे हैं अभी वर्तमान में ऐसा नहीं है, हम इस्तीफा दे देंगे। बन्ना जी ने कहा कोई भी कुर्बानी देंगे लेकिन हिंदी को जोड़ना पड़ेगा, राष्ट्रभाषा के साथ अपमान बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने कल संवाद कार्यक्रम कांग्रेस में बोला।
देखिए, अगर बन्ना जी क्या बोलते हैं नहीं बोलते हैं, I have no any idea, लेकिन jharkhand जो चलेगा यहाँ के स्थानीय लोगों के कहने पे चलेगा, मूलवासी आदिवासी को कहने पे चलेगा। अगर बन्ना जी कौन होते हैं कहने वाले?
बन्ना जी के कहने पे नहीं।
बन्ना जी सरकार बना दिए हैं क्या? अजीब बात बोल रहे हैं।
अच्छा, उन्होंने कहा कि कश्मीर फाइल्स का टैक्स फ्री करने का मांग हो रहा है हर तरफ से, आप उसको सरकार से मांग करेंगे कि कश्मीर फाइल्स का टैक्स फ्री किया?
सरकार हमारी डिफिसिट में जा रही है, बजट हमारा डिफिसिट है, पैसा काट लिया है, सब कुछ काट लिया है, तो आप सरकार से बात कीजिए।
नहीं, कश्मीर फिल्म आप देखे कि नहीं देखे?
कश्मीर देखिए, कश्मीर फिल्म देखते नहीं है, कश्मीर जाके हम देखेंगे,
कश्मीर फाइल्स नहीं देखा आपने?
नहीं देखेंगे हम कश्मीर फाइल। हम जाएंगे वहाँ, कश्मीर जब हम जाएंगे और वहाँ जब देखेंगे फिल्म क्या होगा, फिल्म देखिए, फिल्म आप भी बना दीजिएगा, बिल्कुल सही बोल रहे हैं। मैं जाऊंगा वहाँ, हालात को देखूंगा, माहौल को देखूंगा, उसके बाद
कश्मीरी पंडितों के साथ अत्याचार हुआ, ये मानते हैं इरफान जी?
ये बोल रहे हैं इरफान जी, एक एक फिल्माया गया था सत्तर के दशक में गाना, ये कश्मीर है, ये कश्मीर है, उसमें उसके हीरो थे, नायक थे अमिताभ बच्चन।
वाह, अमि-, अमिताभ बच्चन जी जी।
हाँ, अब कश्मीर एक बार फिर सुर्खियों में है।
देखिए, निश्चित तौर पर कश्मीर का जो हालात है, भाजपा ने बर्बाद करके रख दिया है, तहस नहस कश्मीर को कर दिया बीजेपी के लोगों ने। कश्मीर की जो खूबसूरती है, जो भाईचारगी है, वो देखने योग्य है। और हम चाहते हैं कश्मीर जाना, लेकिन नहीं जा पाते क्योंकि डर लगता है हमको, कहीं पुलवामा जैसा <laughs> कांड ना कर दे कोई। तो कहीं ना कहीं हमको लगता है कश्मीर को जो और सरकार को पहल करना चाहिए कि आवागमन आना जाना शुरू करना चाहिए, वहाँ का जो वातावरण से हम लोगों को, अ, मेल जोल होना चाहिए। तो फिल्म देखकर आप लोग इसे बात ला रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है।
तो आप मतलब 370 जो हटाया उसका
नहीं नहीं, अब
वो हुआ है, वो मामला सही दिखाया गया दर्शकों को, अब पूरा खचाखच भरा हुआ है,
तो स्वागत कर रहे हैं।
देखिए, आप सुन लीजिए, कश्मीर के बारे में जो मूवी आई है, इसके स्क्रिप्ट जो लिखने वाला यदि कोई है तो भाजपा के लोग हैं,
टीआरपी बटोर रही है अभी वो कश्मीर फाइल की फाइल
जो बीजेपी द्वारा फंडेड है, ताकि लोगों का गुमराह करे, माइंड वॉश खराब करे। ये एक प्रोपेगेंडा है। आप बातों को चम-, समझिए, चीज़ों को समझिए। आप देख लीजिए, अभी उत्तर प्रदेश में वो ए I am कौन है भाई नेता, ओवैसी साहब, ये बीजेपी के एजेंट थे।
ओवैसी।
अगर उस पर हत्या भाजपा ने करवाया, मिलजुल के हत्या करवाया, और अगर ह-, उन पर गोली चली, मान लीजिए हत्या का प्रयास कराया और गोली चली तो पीछे चलेगा गोली, गाड़ी में चलेगा गोली, और किसी को मारना होगा सामने से मार देगा भाई। जानबूझकर टोटल मीडिया देखिए, तीन दिन से पूरा मीडिया ले गया, पार्लियामेंट ले गया कि ओबीसी पर ओबीसी पर, ताकि जो वोट हिंदू का वोट जो है पोलराइजेशन हो जाए।
अच्छा आप देखेंगे कश्मीर फ़ाइल?
अच्छा, कश्मीर आप मानते हैं कश्मीरी पंडितों के साथ
देखिए
आप देखेंगे?
अत्याचार हुआ?
ये बीजेपी कुछ भी कर सकती है, बहुत तिगड़मबाज है, मास्टरमाइंडेड है भाजपा के लोग, याद रखिएगा आप।
नहीं नहीं इरफान जी आप देख आप देखेंगे मूवी अपने परिवार के साथ बैठ कर के दोस्तों के साथ?
अभी तक तो ऐसी कोई बातें नहीं हुई है। अगर हम अगर आप लोग कहिएगा तो आप लोग के साथ चलेंगे।
आप मानते हैं कश्मीरी पंडितों के साथ अत्याचार हुआ नब्बे?
किसी के साथ, सुनिए ना, किसी के साथ भी अत्याचार होगा इरफान अंसारी बर्दाश्त नहीं करेगा। अब पंडितों को क्यों बोल रहे हैं? वहाँ अल्पसंख्यक को भी तो मारा गया भाई, कभी उसकी आवाज़ तो नहीं बनते हैं बाबा। केवल आप लोग केवल पंडित पंडित का हितैषी आप तो नहीं है, हम लोग पंडित के हितैषी हैं, हम दिन रात रक्षा करते हैं, हम उनको सारा कुछ हम मैनेज करते हैं। अजीब बात करते हैं बाबा, आदाब बाबा।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.